हाय फ्रेंड, मेरा नाम है विनय और आप सभी देख रहे हैं अपना चैनल Digital Vinay. दोस्तों, अगर आपने रिसेंटली flipkart पे कुछ भी ऑर्डर किया था और आपका जो ऑर्डर था वो flipkart टीम की तरफ से कैंसिल कर दिया गया है, तो ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि वो क्या कारण है जिस वजह से आपके flipkart पे जो ऑर्डर किए गए थे वो कैंसिल किए गए। सब कुछ मैं यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले बताना चाहता हूँ, अगर आप पिछले कई दिनों से अगर आप न्यूज़ देखते होंगे तो एक चीज़ ज़रूर ट्रेंड कर रही है, flipkart scam. जी हाँ दोस्तों, आप चाहे flipkart scam की अगर बात करते हैं, ट्विटर हो या फिर आप बड़ी बड़ी वेबसाइट हो जैसे कि आप जागरण हो या फिर बिजनेस टुडे हो या फिर इंडिया टाइम्स हो, सभी जगहों पर इसके बारे में बात की गई है कि जो flipkart है वो अपने ऑर्डर को कैंसिल कर रहा है, जिस पर उसने ह्यूज डिस्काउंट देकर लोगों को अट्रैक्ट किए थे। तो क्या है इसकी रियलिटी, इसके बारे में हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, क्योंकि मैंने flipkart पर करीब तीन ऑर्डर ऐसे बुक किए थे और मेरे के तीनों के तीनों ऑर्डर जो थे flipkart ने कैंसिल कर दिए थे। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, जैसे कि मेरा यहाँ पे एक वाइल्ड क्राफ्ट का मैंने यहाँ पे ट्रॉली बैग बुक किया था, करीब और करीब वो मेरे को चार सौ उनचास रुपए का ह्यूज डिस्काउंट पे था। नॉर्मली ये जो ट्रॉली बैग रहता था बारह सौ से पंद्रह सौ के आसपास flipkart पर मिलता था, लेकिन flipkart के बिग बिलियन डे सेल में मेरे को ये चार सौ उनचास रुपए का दिया गया था। तीस तारीख को मैंने ऑर्डर प्लेस किया था और दो तारीख को ये ऑर्डर कैंसिल कर दिया गया था। सेम यही सिनेरियो जो था वो पुमा शूज के साथ था कि तीस तारीख को मैंने ऑर्डर प्लेस किया था और ये दो अक्टूबर को मेरा जो ऑर्डर था वो कैंसिल कर दिया गया, और दोनों में सेम रीजन बताया गया है कि आउट ऑफ स्टॉक। तो सबसे पहले लोगों के कंफ्यूजन आ रही है कि भाई जब आपके पास स्टॉक था ही नहीं तो आपने क्यों ऑर्डर एक्सेप्ट किया था। तो चलिए ये सारी चीज़ें तो अलग हैं, लेकिन मैंने एक्चुअल इसके बारे में जानकारी प्राप्त करनी चाहिए ये flipkart की टीम से। तो उनके द्वारा जो मेरे को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई, उन्होंने कहा कि ये जो ऑर्डर है ये सेलर के एंड से यानी कि क्लोज किया गया, यानी कि आपके ऑर्डर को कैंसिल किया गया है। मैं कि आपको मैं रियलिटी यहाँ पे बता दूं कि ये सेलर के यहाँ पे फॉल्ट नहीं है, यहाँ पे जो पूरी की पूरी फॉल्ट है, ये ऑर्डर जो कैंसिल किया जा रहा है सेलर के ना थ्रू ना होकर ये flipkart के द्वारा किया जा रहा है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, मैं इसके पीछे आपको प्रॉपर रीजन दिखा देना चाहता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ कि ये मैंने यहाँ पे ट्रॉली बैग बुक किया था और आप देख सकते हैं कि चार सौ उनचास रुपए का था। वो कह रहे हैं कि सेलर द्वारा रॉन्ग प्राइस एंट्री कर दी गई थी, जिस वजह से आपको ये सस्ता दिखाई दे रहा था, जबकि ऐसा कुछ नहीं, सेलर ने अपनी इन्फॉर्मेशन वहां पे सही दी थी। आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे प्राइस पर आएंगे कि एमआरपी करीब आपका छह हजार सात सौ अड़तालीस पे दिखाई दे रहा था, सेलिंग प्राइस जो नॉर्मली चलता था वो दो हजार उनसठ रुपये रहता था, एक्स्ट्रा डिस्काउंट उस टाइम पर चल रहा था चार सौ साठ रुपए का। स्पेशल प्राइस जो flipkart की सेल के लिए रहा था वो था पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए, लेकिन flipkart ने लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए उस दिन जो था एक्स्ट्रा 75% का ऑफर निकाला था कि पर्टिकुलर इस टाइम ड्यूरेशन के बीच में, जैसे आठ से लेके दस के बीच में जो भी बंदा हमारी वेबसाइट के थ्रू परचेज करेगा उसको 75% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा।
तो उस डिस्काउंट की बदौलत ये जो हमें ट्रॉली बैग था चार सौ उनचास रुपये का पड़ रहा था। लेकिन हुआ क्या कि काफ़ी ह्यूज अमाउंट पे लोगों द्वारा ऑर्डर किए जाने की वजह से ये जो हमारा क्या कहते हैं ऑर्डर है उसे कैंसिल किया गया। मेरे को केवल और केवल सिंपली यही रीज़न समझ में आ रहा है, क्योंकि आउट ऑफ स्टॉक का कोई रीज़न यहाँ पे बनता ही नहीं। अगर आउट ऑफ स्टॉक होता तो सेलर वो ऑर्डर को एक्सेप्ट ही ना करता, जितना उसके पास स्टॉक रहता उतना ही वो ऑर्डर एक्सेप्ट करता, उसके बाद वो अपना वहाँ से डिस्प्ले शो करना यानी कि उनकी flipkart की जो वेबसाइट पे उस पर शो करना सेलर का बंद कर देता है। तो ये पूरी तरह से गलत है कि सेलर ने ऑर्डर को कैंसिल किया है, उसके पास स्टॉक नहीं था। यहाँ पे केवल और केवल जो हमें रीजन समझ में आ रहा है वो है flipkart द्वारा जो उन्होंने एक्स्ट्रा 75% का ऑफ दिया गया है, अब वो देने से इनकार कर रहे हैं। मेरे को एक चीज़ ये भी समझ में आ रही है कि flipkart ने सोचा क्या होगा कि जैसे आठ से लेकर दस के बीच में हम आपको ऑफर निकालेंगे, तो उन्होंने सोचा होगा कि दस से पाँच मिनट के लिए मैं ऑफर निकालूंगा, लेकिन उनकी वेबसाइट में भी कुछ हो सकता है ग्लिच है या फिर कोई ऐसी प्रॉब्लम है कि वो जो ऑफर था वो पाँच मिनट तक एप्लीकेबल ना होकर वो आधा से एक घंटा तक के लिए बना रहा, जिस वजह से करीब हजारों लोगों ने उस ऑर्डर को प्लेस किया। और अब जो flipkart के सेलर हैं या फिर flipkart हैं इस ऑफर को लोगों को देने से मना कर रहे हैं और उनके ऑर्डर को कैंसिल कर रहे हैं। तो मेरा flipkart से केवल एक ही यही बात कहना है कि भाई flipkart, अगर आपने कोई ऑर्डर एक्सेप्ट किया है तो भाई आपको कम से कम उस ऑर्डर को डिस्पैच करना चाहिए था जिनसे आपने प्रीपेड में पैसे ले रखे थे। बाकी आपको इन सारी चीज़ों को पहले से ही ध्यान देना चाहिए कि आपने क्या ऑफर दिया है क्या नहीं दिया है, क्योंकि आप अपनी वेबसाइट पे फेक डिस्काउंट तो दिखा देते, जैसे सिक्सटी से लेके नाइन्टी परसेंट ऑफ, आपने एक मिनट लिए, दो मिनट लिए, तीन मिनट लिए आपने निकाला और उसके बाद पूरे यूज़रों को आप महंगा महंगा बेच रहे हैं। अगर गलती से किसी यूज़र ने सस्ते रेट में कोई भी प्रोडक्ट परचेज कर लिया तो आप उसके ऑर्डर को कैंसिल कर दे रहे हैं। तो जो ये रीज़न है मेरे को समझ में आ रहा है कि पूरी की पूरी इसमें जो फॉल्ट है वो flipkart टीम के द्वारा है। अब वो बाद में आपको चाहे जो भी बताए कि सेलर के द्वारा रॉन्ग प्राइस एंटर कर दिया गया है या फिर स्टॉक आउट हो चुका है या फिर सेलर के एंड से कैंसिल कर दिया गया, ये सारी चीज़ें बेबुनियाद चीज़ें हैं। आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, दोस्तों में भी शेयर करेगा। धन्यवाद।